नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं डीपी आज एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हूँ। असल में आज एक रिपोर्ट हमारे सामने आई, इकोनॉमिक टाइम्स वगैरह की भी रिपोर्ट मैंने देखा, इकोनॉमिक टाइम्स में थी ये, जिसमें बताया गया कि आने वाले दिनों में इंडिया की जीडीपी चाइना से ज़्यादा हो जाएगी। इस पर एक विस्तृत विवरण था। इसी विवरण पर मैंने कुछ तलाशा नई चीज़ें। उम्मीद है कि वह चीज़ आपको, वह मटेरियल आपको पसंद आएगा, जो भी स्टेटमेंट्स हैं। आइए ज़रा सा अपने मुख्य सब्जेक्ट की ओर बढ़ते हैं। देखिए, इसमें दिया हुआ है चीन की जीडीपी उनतालीस साल में पचहत्तर गुना बढ़ी है, पिछले उनतालीस साल। उन्नीस सौ नब्बे में चाइना और भारत की इकोनॉमी जो है जीडीपी बराबर पर थी, दोनों बराबर पर। 88 में तो हालत ये थी कि इंडिया की जीडीपी ज़्यादा थी, चाइना की कम थी। बस इसके आगे से चाइना की जीडीपी लगातार बढ़ती चली गई और इंडिया की लगातार घटती चली गई। ये पूरा गेम। कारण क्या है? आईएमएफ का अगर हम डाटा देखें तो अक्टूबर 2023 में भारत का जो इकोनॉमिक साइज था, है साइज है जो डिक्लेयर किया है आईएमएफ ने, 3.73 मिलियन यूएस डॉलर। लेकिन आप जानते हो इसी समय चाइना की इकोनॉमी साइज क्या है मालूम? 17.7, गलत बता दिया मैंने। भारत की economic size 3.73 trillion US dollar. कब? अक्टूबर 2023 तक की रिपोर्ट है आईएमएफ की, ठीक है। लेकिन इसी समय चाइना की इकोनॉमी कितनी है? 17.7 ट्रिलियन यूएस डॉलर। इसका मतलब यह हुआ कि भारत से पांच गुना ज्यादा है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या कारण है कि चाइना की इकोनॉमी 1990 के बाद में बहुत तेजी से बढ़ी, जबकि इंडिया की इकोनॉमी घटती चली गई। क्यों? तो इसका जवाब कई चीजों में निहित है कि चाइना ने अपने आप को as a industrial hub develop किया, थोड़ा सा उदारीकरण की तरफ बढ़ा, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया, रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ावा दिया, मेक इन चाइना का कॉन्सेप्ट ले आया, ठीक है।
चाइना 1990 तक में लगभग जो है world factory, world's factory hub बन गया था। बहुत सारी फैक्ट्री 1995 में, सॉरी, तो 1995 में वर्ल्ड्स फैक्ट्री हब बन गया था। एप्पल, टेस्ला जैसी बहुत सी बड़ी बड़ी जो हैं कंपनियाँ वहाँ पर एमएनसी जो है अपने आप को इस्टेब्लिश कर चुकी थी। मैन्युफैक्चरिंग हब बन गया था। आप जानते हो सी चाइना इलेक्ट्रॉनिक्स जिसको कहते हैं, ये अपने आप में एक ब्रांड बन चुका है विश्व में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, समझ रहे हैं ना। ये इलेक्ट्रॉनिक गुड्स बनाती है। अच्छा, वहाँ पर जो है एक बात और है कि चाइना ने इस तरह से कुछ अपने एजुकेशन सिस्टम को भी बदला कि वहाँ पर स्किल्ड लेबर सस्ता हो गया, ग्लोबल सप्लाई चेन का हिस्सा बन गया। हालाँकि इस समय जो है चाइना का जो एक्सपेंशन पॉलिसी हुआ कुछ वर्षों में, पिछले कुछ वर्षों में, कि ये भी हमारा है, ये भी हमारा है, ये भी वियतनाम भी हमारा है, हाँ, डोकलाम भी हमारा है, पीओके भी हमारा है, सब चीज़ हमारा है, जब से ये कहा जाने लगा तब से उसकी हालत कुछ ख़राब हुई है। और अमेरिका के साथ रिश्ते बिगड़ने के साथ साथ आपने देखा होगा कि वहाँ से बहुत सारी फैक्ट्रियाँ अब अपने आप को धीरे धीरे करके निकाल रही हैं। इसीलिए चाइना की जो ग्रोथ हुई इस तिमाही में वो निगेटिव में गई है। ऐसे में इंडिया क्या करे? अब इंडिया का क्या रहा, इस पर भी जरा समय ध्यान देने की जरूरत है। अगर हम इंडिया के विषय में सोचें तो 2014 से पहले research and development, infrastructure development पर ध्यान ही लोगों का बहुत कम जाता था। वाजपेयी के गवर्नमेंट में कुछ शुरू हुआ था, लेकिन फिर उसके बाद में इसको धीमा कर दिया गया। लेकिन 2014 से पहले, 2014 से पहले इसकी गति बहुत कम हुआ करती थी, कछुए की चाल हुआ करती थी। असल में इसका कारण था, 1985 में राजीव गांधी इलेक्शन हार गए, बीपी सिंह इलेक्शन जीते थे, जनता पार्टी की सरकार बनी थी, मालूम है, जनता दल। अब जनता दल बीपी सिंह की सरकार में आने का एक बहुत बड़ा कारण था कि राजीव गांधी ने सुधारों की तरफ कदम उठाया था और कंप्यूटराइजेशन पर उसको शुरू किया था उन्होंने। और कंप्यूटराइजेशन का बीपी सिंह ने यह कह करके विरोध कर दिया कि जब कंप्यूटर आ जाएगा तो कई लोगों को नौकरियों से हटाना पड़ेगा। बीपी सिंह ने नहीं बताया कि इस कंप्यूटर के वजह से साइड जॉब भी क्रिएट होगा और बहुत सारी नई नौकरियां आएंगी, ये चीज़ नहीं बताया।
लिहाजा जनता राजीव गांधी से इस बात पर गुस्सा गई और उस, उनको वोट नहीं दी। एक फैक्टर की बात मैं कर रहा हूँ, और भी फैक्टर थे, ऐसा नहीं है। तो जनता इस बात पर नाराज़ हो गई कि ये आप कंप्यूटराइजेशन क्यों कर रहे हैं। लेकिन इसके बाद से जो सरकारें आई उन्होंने बिल्कुल इस पर ध्यान नहीं दिया और वो अपने आप को बचाने में ही लगी रही, किसी तरह से हम अपने आप को बचा लें। यही कारण है ऐसे में इंडिया के लिए एक उपयुक्त मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में डेवलप करना, विश्व का सबसे बड़ा अपने आप को उपभोक्ता बाजार के रूप में रखना, ये सब बीते कुछ वर्षों में शुरू हुआ है। पूरे वर्ल्ड वाइड वर्ल्ड सिनेरियो में इंडिया अपने आप को रख रहा है। इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास बहुत तेज़ी से किया जा रहा है। ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर, हाँ आपने सुना होगा, फ्रेट कॉरिडोर, ये सब बनाए गए हैं ना। इससे क्या होगा, इससे भारत का इंडस्ट्री डेवलपमेंट होगा। लॉ रिफॉर्म करना, लेबर रिफॉर्म करना, ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी है और हुए हैं, इसमें बहुत सारे रिफॉर्म किए भी गए हैं। अगर हम विकास का उदाहरण देखें तो आपको मालूम होना चाहिए कि 1949 के बाद में चाइना में 600 नए शहरों का विकास हुआ है। हालांकि इंडिया को एक ताकत दे रहा है मेक इन इंडिया का कॉन्सेप्ट जो आया है, उसके बाद में जैसा कि इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट, पावर सप्लाई को और भी बेहतर बनाना पड़ेगा हमें, लेबर लेबर रिफॉर्म की बात करें जिसमें स्किल्ड लेबर को बढ़ाना होगा तो बेटर आउटपुट हमारे लिए जो है निकलेगा और इससे हमारी दशा बदलेगी। हम चाइना को कहीं कंपीट करने की स्थिति में होंगे अगर हम इन चीज़ों की ओर ध्यान नहीं दिए, रिफॉर्म्स की तरफ स्पेशली, तो फिर इस सिनेरियो में तो बड़ा मुश्किल काम है कहीं डेवलप कर पाना या एग्जिस्ट कर पाना। उम्मीद करता हूं कि सरकारें इस पर ध्यान देंगी और एक समय ऐसा आएगा जबकि हमारी इकोनॉमी चाइना से भी आगे निकल जाएगी। इसी उम्मीद के साथ मैं अपनी वीडियो को यहीं पर समाप्त कर रहा हूं। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, वंदे मातरम।